आज की वीडियो में मैं बनाने जा रही हूँ बेसन की भरवा मिर्च और ये जो मिर्च है वो रोटी, पूड़ी या पराठे सभी के साथ में बहुत टेस्टी लगती है। तो बेसन की भरवा मिर्च बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है मोटी वाली जो हरी मिर्च आती है, लंबी वाली वो, और इनको धो करके अच्छे से सुखा लिया है। और अब हरी मिर्च में इस तरीके से एक लंबा कट लगाएँगे और जितने भी बीज हैं हरी मिर्च के वो निकाल देंगे। तो सारे बीज निकाल लेंगे मिर्च के। और इधर मैं एक पैन में सौंफ को रोस्ट कर रही हूँ। तो एक चम्मच सौंफ मैंने ली है, इसको हल्का सा रोस्ट करेंगे और रोस्ट करने के बाद में इसको दरदरा कूट लेंगे। तो इस तरीके से कूट लेना है सौंफ को। और अब उसी पैन पैन में मैं डाल रही हूँ बिल्कुल थोड़ा सा तेल, एक टीस्पून के आसपास में। और इसके अंदर मैं रोस्ट करूँगी बेसन को। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा कप बेसन। बेसन का कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है, आप जितनी मिर्च ले रहे हैं उसके हिसाब से बेसन ले लीजिए। और बेसन को बिल्कुल लो फ्लेम पर हम भूनेंगे ताकि बेसन का जो भी कच्चापन है वो दूर हो जाए। तो बेसन को तब तक भूनना है जब तक इसमें भीनी भीनी खुशबू आने लगे। तो चार पाँच मिनट के अंदर लो फ्लेम पर बेसन भुन जाएगा और भुनने के बाद में हम इसको किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और इसको ठंडा करेंगे। और ठंडा होने के बाद में हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। तो बेसन ठंडा हो गया है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दरदरी कुटी हुई सौंफ और जो बेसिक मसाले हम सब्जी में यूज़ करते हैं वो इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। तो मैंने इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, साथ ही आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, क्योंकि ये जो हरी मिर्च मैंने ली है ये तीखी नहीं होती है, तो थोड़ा सा इसमें तीखापन लाने के लिए मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर। साथ ही इसमें डाला है थोड़ा सा धनिया पाउडर। नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। थोड़ी सी मैं इसमें हींग भी डाल रही हूँ क्योंकि बेसन हैवी होता है और हींग जो है वो डाइजेशन में हेल्प करेगी। आधा चम्मच इसमें मैं अमचूर पाउडर डाल रही हूँ खटाई के लिए। अगर आप अमचूर पाउडर नहीं डाल रहे हैं तो इसमें एक नींबू का रस डाल सकते हैं। और एक टेबलस्पून मैंने इसमें ऑयल ऐड किया है। अब सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब ये जो बेसन की स्टफिंग है इसको हम हरी मिर्च के अंदर फिल करेंगे। तो हरी मिर्च लेकर के और थोड़ी थोड़ी ये जो बेसन की स्टफिंग है इसको हम फिल कर देंगे हरी मिर्च के अंदर। बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे क्योंकि अगर हम इसको बहुत ज़्यादा भर देंगे तो फ्राई करते टाइम पूरा जो मसाला है वो बाहर निकल जाएगा। तो इस तरीके से पूरा जो मसाला है वो हरी मिर्च में फिल कर देंगे। और अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैं एक पैन में ले रही हूँ ऑयल।
और बहुत ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं होती है इन मिर्चों में, कम तेल में ही ये फ्राई हो जाती हैं। तो तेल गर्म होने पर मैंने इसमें जीरा डाला है और जीरा क्रैक होने लगे तब इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। और हरी मिर्च को बिल्कुल लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। आप चाहें तो ढक्कन लगा करके फ्राई कर सकते हैं या चाहें तो बिना ढक्कन लगाए ही इनको फ्राई कर सकते हैं। और लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे इनको और बीच-बीच में हम इनको चेक करते रहेंगे और इनका साइड जो है वो चेंज करते रहेंगे ताकि सभी तरफ से ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाएं। और जैसे ही ये फ्राई होंगी ये सॉफ्ट हो जाएंगी बिल्कुल। तो मैं इसको ढक्कन लगा करके फ्राई कर रही हूँ और बीच-बीच में इसको चेक करती जाऊँगी। और ये देखिए सभी तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो जाए इसलिए इसको साइड को चेंज करती जाऊँगी इसके। और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इनको फ्राई होने में, पाँच छः मिनट में ये फ्राई हो जाती हैं अच्छे से। तो ये देखिए हरी मिर्च बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है, कलर इनका चेंज हो गया है, बढ़िया तरीके से फ्राई हो गई हैं। तो इनको मैं निकाल लूँगी किसी दूसरी प्लेट में और जो बाकी बची हुई हरी मिर्च है उनको भी मैं इसी ऑयल में फ्राई कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्च ज़्यादा ली थी तो मैं उनको दो बैचेज़ में फ्राई कर रही हूँ। और बस ये भी इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। और लीजिए तैयार है हमारी बेसन की भरवा मिर्च। और आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं उनके लिए, बहुत ज़्यादा टाइम तक तो नहीं टिकती हैं क्योंकि बेसन है जल्दी ख़राब हो जाता है, लेकिन ये इतनी टेस्टी बनती हैं कि ये झटपट ख़त्म हो जाती हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। और अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक they देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए बाय, स्टे कनेक्टेड।